t+0 settlement भी जो है उसकी शुरुआत हो जाएगी। आ, क्या है ये डिटेल्स अभिषेक, किन शेयरों पर एक्शन संभव है और इस t+0 settlement के क्या कुछ है मायने?
सृष्टि, एक साल एक साल के भीतर ही जब टी प्लस वन सेटलमेंट लागू हुआ था, 2023 में लागू हुआ पूरी तरह से, और उसके बाद एक साल के अंदर ही अभी ये बीटा वर्जन इसका शुरू होगा, यानी कि ट्रायल बेसिस पर है। 25 शेयरों को t+0 settlement में शामिल किया गया है और इससे होगा ये कि लिक्विडिटी पर बहुत अच्छा इंपैक्ट आएगा, लिक्विडिटी को लेकर दिक्कत नहीं होगी और वो लिक्विडिटी बाजार में बढ़ेगी। और आज अगर आप शेयर बेचते हैं, मान लीजिए आज गुरुवार से शुरुआत इसकी हो रही है, आज अगर आप शेयर बेचते हैं तो आज ही आपके खाते में पैसे आ जाएंगे। सबसे बड़ी राहत वाली, सबसे बड़ी फायदे वाली चीज तो यही है। आपको पहले इंतजार करना पड़ता था, एक टाइम था कि प्लस टी प्लस थ्री था, फिर टी प्लस टू हुआ, टी प्लस वन हुआ, अब टी प्लस जीरो, यानी कि आज आपने शेयर बेचे, खाते में पैसे आज ही सेटल, आज ही ट्रेड हो जाएंगे। तीन महीने के बाद और फिर छह महीने के बाद सेबी इसका रिव्यू करेगा और उसके बाद इसको कंटिन्यू किया जाए या नहीं किया जाए इस पर फैसला लेगा। लेकिन ट्रांजैक्शन चार्ज हो, एसटीटी हो, ऐसे जितने भी चार्जेस होते हैं जो टी प्लस वन पर अप्लाई होते हैं वो सारे के सारे टी प्लस जीरो पर भी अप्लाई होंगे। आपको बता दें कि किन शेयरों में t+0 settlement शुरू हुआ, 25 शेयरों की लिस्ट है। पीएसयूज की बात करें तो SBI, bank of Baroda, union bank, ONGC, BPCL, LIC housing, ये शेयर शामिल हैं t+0 settlement के लिए। मेटल कंपनियों की बात करें तो उसमें जो भी दिग्गज कंपनियां हैं, हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू स्टील, वेदांता, एनएमडीसी, इनको शामिल किया गया है। और टाटा ग्रुप से Indian hotels, Tata communications, Trent, ये लिस्ट में शामिल हैं। पच्चीस शेयरों की लिस्ट में, उसमें आपको Cipla, Ashok Leyland, Ambuja cement, Birla soft, Coforge, Divi's, LTI Mindtree, MRF, Nestle जैसे भी तमाम शेयर आपको दिखेंगे। टोटल 25 शेयरों की लिस्ट है, आपकी वो स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो आज इन शेयरों को भी बड़ा क्लोजली हमें देखना पड़ेगा कि इन पर असर किस तरह से आ रहा है।
आप मार्केट के मेहमानों को अपने साथ जोड़ लेते हैं ताकि उनसे हम ट्रेड समझ पाएँ। मोटा मोटी जितनी इंपॉर्टेंट खबरें थी हमने सब सब कुछ आपके सामने रख दिया।